हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? हमारे इर्द गिर्द कई ऐसी चीज़ें होती हैं जो हमें सोचने पर मजबूर कर देती हैं कि आखिर ऐसा ही क्यों होता है। लेकिन कई बार चीज़ें हमारे आंखों के सामने होती हैं और हम उसे देखकर भी अनदेखा कर देते हैं। उसका मतलब जानना ज़रूरी नहीं समझते, पर यही लापरवाही हमारे लिए भारी पड़ सकती है। तो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ एक ऐसी चीज़ का मतलब जिसे जानने के बाद आप और आपका परिवार हमेशा सुरक्षित रहेगा। आप भी खाना पकाने के लिए LPG सिलेंडर का इस्तेमाल करते होंगे और इसके लिए आपके घर में LPG सिलेंडर भी ज़रूर आता होगा। तो आपने गौर किया होगा कि गैस सिलेंडर के हत्ते पर तीन पट्टियां लगी होती हैं, जिनमें से किसी एक पर एक कोड लिखा होता है, जैसे कि ए थर्टी, बी ट्वेंटी या सी थर्टीन। लेकिन क्या आप इन कोड्स का मतलब जानते हैं? थोड़ा सोचिए, दिमाग पर जोर डालिए कि आखिर सिलेंडर पर ये क्यों होते हैं और इसका क्या मतलब होता है। तो आप बेचैन हो रहे होंगे इसका मतलब जानने के लिए। आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं आपको दूंगी आपके हर सवाल का सटीक जवाब। शायद आपको पता ना हो, लेकिन ये आपकी सुरक्षा से जुड़ा मामला है और इसकी जानकारी आपको होनी बहुत जरूरी है। दरअसल सिलेंडर पर लिखे इन कोड्स में अंग्रेजी के चार अक्षर का इस्तेमाल किया जाता है। ये ए बी सी डी होते हैं। इनका सीधा संबंध महीने से होता है। ए का इस्तेमाल साल के पहले क्वार्टर के लिए, जबकि बी का दूसरे क्वार्टर, सी का तीसरे क्वार्टर और डी का चौथे क्वार्टर के लिए किया जाता है। ए बी सी डी के बाद जो नंबर लिखा होता है उसका मतलब साल से होता है। अब ये कोड ये बताता है कि सिलेंडर की सुरक्षा जांच कब होनी है। अगर गैस सिलेंडर पर बी थर्टी कोड लिखा है तो इसका मतलब ये है कि गैस सिलेंडर की टेस्टिंग साल 2030 के दूसरे क्वार्टर में होनी है। अगर टेस्टिंग की डेट निकल गई है तो समझिए सिलेंडर आपके लिए काफी खतरनाक है। भारत में बनने वाले गैस सिलेंडर के लिए B I S three one nine six standard follow किया जाता है, जिसके तहत बने गैस सिलेंडर की लाइफ 15 साल होती है। इसी पीरियड में सिलेंडर की दो बार टेस्टिंग की जाती है। पहली टेस्टिंग 10 साल पर होती है, जबकि दूसरी 5 साल बाद। अब तो इस कोड का मतलब आप जानते ही हैं। अगली बार घर पर आए सिलेंडर को जरूर देखिएगा कि जो LPG सिलेंडर आया है वो आपके और आपके परिवार के लिए सुरक्षित है या नहीं। और ऐसे ही रोचक जानकारियों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। तो दोस्तों, मैं कल फिर आऊंगी ऐसे ही एक नए सवाल और उसके सटीक जवाब के साथ। तब तक आप हमारी वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।